नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 24 जनवरी 2022 के डेली न्यूज एनालिसिस में आपका स्वागत है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज है? तो ओमिक्रॉन कम्युनिटी लेवल पे फैल रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर Statue of equality, यहाँ पे आपको Statue of equality दिख रही है, ये पर्टिकुलर न्यूज को कवर करेंगे। बीटिंग रिट्रीट को लेकर जो कंट्रोवर्सी हो रही है इसको समझने की कोशिश करेंगे। फिर deep sea pipeline project Gujarat का, ये पूरी तरीके से आगे क्यों नहीं बढ़ पाया, इसको समझेंगे। और पेरू में एक इन्वायरमेंटल इमरजेंसी हो गई है, उस जब एक टेम्पर एक टैंकर लीक कर गया और उसमें से जो क्रूड ऑयल है वो निकल के समुद्र में बहने लगा। तो पांच न्यूज हैं आज की इंपॉर्टेंट, इन पांच न्यूज को मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का नीचे दो है। If possible please click the join button. एक और बात, आज न्यूज ज्यादा है नहीं, कल के मतलब संडे के दिन मैंने अच्छी खासी न्यूज़ कवर की थी, तो अगर आपने कल का करंट अफेयर्स डिस्कशन ना देखा हो तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। जो मैं इंडिविजुअल करंट अफेयर्स की वीडियो बनाता हूं, मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप देख लो। बहुत सारे लोगों को लगता है कि वो एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, और पांच से दस मिनट की वीडियोस होती है, उसमें आपका ज्यादा कुछ समय भी नहीं जाएगा। चलिए, पहला ओमिक्रॉन इन कम्युनिटी ट्रांसमिशन। देखिए, ये बोला जा रहा है कि इंडिया में ओमिक्रॉन अब कम्युनिटी ट्रांसमिशन में पहुंच चुका है और बहुत सारे मल्टीपल मेट्रोज में डोमिनेंट वेरिएंट बन गया। डोमिनेंट वेरिएंट का मतलब क्या है कि जो भी ज्यादातर लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं वो ओमिक्रॉन वेरिएंट से ही इन्फेक्ट हो रहे हैं। ये किसने बोला? इंडिया के SARS CoV genomics consortium INSACOG ने बोला है। इंसाकॉग को किसने इनिशिएट किया था? Union Ministry of Health and Family Welfare ने, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के साथ मिलकर। 38 लेबोरेटरीज आती हैं इसके अंदर जो कि जेनोमिक वेरिएशंस को मेजर करती हैं। अगर आपका सैंपल लिया गया है कोविड का, तो आपको कौन से कोविड नाइनटीन वेरिएंट ने इन्फेक्ट किया, ये इंसाकॉग बता पाएगा ओवरऑल एनालिसिस करके, ठीक है। ओमिक्रॉन के जो भी केसेस निकल के आए हैं एसिम्टोमेटिक है, माइल्ड है, लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन और आईसीयू में भर्तियां हो रही हैं, धीरे धीरे केसेस बढ़ रहे हैं, थ्रेट लेवल ठीक ठाक बढ़ा हुआ है। एक और सार्स सीओवी टू का वेरिएंट फैल रहा है जिसका नाम है B point one point six forty point two, इसको भी अभी के लिए मॉनिटर किया जा रहा है, ठीक है। इंडिया में अब तक इसका केस नहीं निकल के आया है और ये ज्यादा खतरनाक नहीं है, ऐसा प्रिलिमिनरी रिपोर्ट्स बोल रही हैं। अब कितना खतरनाक होगा वो बाद ही में पता चलेगा। ओमिक्रॉन तो कितना डेंजरस निकल रहा है ये हम देख ही रहे हैं। B point one point six forty point two कितना डेंजरस है, ओनली टाइम will tell. अब एक बहुत जनरल सा सवाल आपके दिमाग में उठेगा कि sir Omicron in community transmission ये हेडिंग है, तो कम्युनिटी ट्रांसमिशन का मतलब क्या होता है? कम्युनिटी ट्रांसमिशन का मतलब होता है, देखिए समझिए एग्जाम्पल से, जब कोरोना फैलना शुरू हुआ तो, तो एक इंडिविजुअल को कोरोना हुआ तो हमने उसको क्वारंटीन कर दिया और उस इंडिविजुअल के टच में जितने भी लोग आए उनकी टेस्टिंग की, ठीक है ना। उनकी टेस्टिंग में जो निगेटिव निकल गया ठीक है साइड कर दो, जो पॉजिटिव निकल गया ठीक है ना उसको देखा, उसके टच में और जितने लोग लाए थे उनको टेस्ट किया। तो ये क्या है कि हम ट्रेस कर रहे हैं लोगों को, ठीक है ना, एक इन्फेक्टेड से दूसरे इन्फेक्टेड को, दूसरे इन्फेक्टेड से तीसरे इन्फेक्टेड को। जब ये ट्रेसिंग ना हो पाए इस लेवल पे कोरोना फैलने लगे, मतलब ओवरऑल आप कांटेक्ट के बेसिस पे स्थापित कर ही ना पाओ कि इसको कोरोना हो सकता है, इसको कोरोना नहीं हो सकता है, तब आप बोलते हो कि आप कम्युनिटी ट्रांसमिशन की स्टेज पे पहुँच गए। मतलब अब कम्युनिटी के बीच में इस स्पीड पे फैल रहा है कोरोना कि आप आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाओगे, आप ट्रैक ही नहीं कर पाओगे। तो जो पहले के आपके तरीके थे कि फॉरेन से जो आया उसके टच में जो लोग आए उनकी टेस्टिंग करो, उनको आइसोलेट करो, ये आपकी स्ट्रेटजी ही काम करना बंद कर देगी क्योंकि कम्युनिटी लेवल पे कोरोना फैल रहा है। आप कितनों को ट्रैक एंड ट्रेस करोगे, ठीक है। तो this is basically community transmission और ये इंडिया में इस समय पे हो रहा है। ओके, जीएस पेपर टू हेल्थ में न्यूज आपको काम आएगी। एक और बात दोस्तों, please click the join button. Join button दबाने के लिए मैं स्पेसिफिकली फोकस करता हूं, that is it is helpful. तो अगर आपको वीडियो से बेनिफिट लग रहा हो तो ज्वाइन बटन जरूर दबाएँ। Next, only Indian tunes at beating retreat. मैंने कल की डेट में आपके साथ न्यूज डिस्कस की है कि अबाइड विद मी नाम की जो हिम है या ट्यून कह लीजिए, इसको बीटिंग रिट्रीट से विड्रॉ कर लिया गया। जब आपके दिमाग में ये चीज निकल के आ रही कि ये बीटिंग रिट्रीट क्या है, तो आप मेरा कल का Current Affairs देखो, मैंने बहुत डिटेल में आपको बीटिंग रिट्रीट समझाया। बीटिंग रिट्रीट होता है उनतीस जनवरी को जब रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशंस खत्म होते हैं। केंद्र की सरकार ने यहाँ पे क्या रिस्पॉन्ड किया, जब क्रिटिसाइज किया गया कि भाई अबाइड विद मी आपने हटा लिया, तो केंद्र की सरकार ने बोला है कि देखिए अब बीटिंग रिट्रीट में केवल इंडिया की ट्यून्स बजेंगी। एक तो अबाइड विद मी एक प्रॉपर मिलिट्री टोन है जिसके लिरिक्स सबको समझ में आते नहीं, और हमने कॉलोनियल पास से ये पर्टिकुलर ट्यून ली है और किसी इंडियन ने इसको पेन नहीं किया, एक फॉरेन ट्यून है। तो इन सब चीजों के चलते हम ओवरऑल अबाइड विद मी को ड्रॉप कर रहे हैं। क्रिटिसिज्म इसलिए हो रहा है अबाइड विद मी को यहाँ पे ओवरऑल लोग इसलिए चाहते हैं क्योंकि ये महात्मा गांधी जी की फेवरेट ट्यून थी, पर सरकार का बोलना है काफी समय निकल चुके हैं, फॉरेन ट्यून है, हम केवल इंडिया की ट्यून्स को यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं। ठीक है, आप अपने आप से बताइए कि क्या सरकार का डिसीजन सही है गलत है, आपको क्या लगता है ओवरऑल देखा जाए तो। रिपब्लिक डे परेड की बात की जाए तो इस साल की रिपब्लिक डे परेड पे सोलह मार्चिंग कंटिंजेंट्स होंगी, छह आर्मी की, एक नेवी की, एक एयरफोर्स की, चार सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस की, दो नेशनल कैडेट कॉर्प्स की, एक दिल्ली पुलिस की और एक एनएसएस की, नेशनल सर्विस स्कीम की। और ऑब्वियस सी बात है कोविड नाइनटीन सिचुएशन के चलते रिड्यूस्ड कंटिंजेंट होंगे। पहले एक कंटिंजेंट एक सौ चवालीस लोगों का होता था, अब केवल छियानवे लोगों का होगा। परेड में जो नंबर ऑफ अटेंडेंट्स होंगे वो भी यहाँ पे कम रखे जाएँगे। पहले परेड चलते चलते रेड फोर्ट तक जाती थी, अब केवल नेशनल स्टेडियम तक जाएगी। तो डिस्टेंस को रिड्यूस किया गया है, overall numbers of members in the contingent reduce किए गए हैं, अटेंडीज रिड्यूस किए गए हैं ताकि कोरोना कम फैले। कौन कौन से मार्चिंग कंटिंजेंट्स हैं? Rajput regiment, Assam regiment, Jammu and Kashmir light infantry, Sikh light regiment and army ordnance corps, parachute regiment. इसको मैं पीपीटी अवेलेबल करवा दूँगा, आप डिटेल में पढ़ सकते हो। GS paper two Republic Day celebrations में न्यूज आपको काम आएगी। Next news, finishing touch given to Statue of Equality. देखिए दो सौ सोलह फीट ऊँची ग्यारहवीं शताब्दी के रिफॉर्मर और वैष्णवाइट सेंट रामानुजाचार्य यालू की जो स्टैचू है ओवरऑल ये अनवील की गई है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। इनके चालीस एकड़ का जो आश्रम है त्रिदंडी चीना जीयर स्वामी मुचिंतल, पांच फरवरी को वहाँ पे। जल्द ही इसको आप कह सकते हो कि पाँच फरवरी को अनवील किया जाएगा। हाँ, एक बात है कि ये जो स्टैचू है ये चाइना में बनवाई गई है इस एरोस्पेन कॉर्पोरेशन नाम की कंपनी के द्वारा, ठीक है ना। इसको पंचलोहा मतलब गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, ब्रास और जिंक के कॉम्बिनेशन के साथ बनाया गया चाइना में और फिर इसको इंडिया में भेजा गया। एक सिटिंग पोजीशन में एक सेंट की सेकेंड लार्जेस्ट आप कह सकते हो प्रतिमा है, इसको बोला गया Statue of लिबर्टी। इसको यहाँ पे क्यों मार्क किया जा रहा है? To mark the 1000 birth anniversary of Ramanujacharya. और इस मॉन्यूमेंट के चारों तरफ 108 दिव्य देशम मतलब टेंपल बनाए जाएँगे। ये वो टेंपल होंगे जो श्री वैष्णविज्म ट्रेडिशन के थे। श्री वैष्णविज्म ट्रेडिशन के टेंपल क्यों लगाए जा रहे हैं? क्योंकि अगर बात की जाए रामानुज जी की या रामानुजाचार्य जी की, जिनकी प्रतिमा यहाँ पे इंस्टॉल की जा रही है, ये एक इंडियन फिलोसफर थे, हिंदू थियोलॉजियन थे, सोशल रिफॉर्मर थे और श्री वैष्णविज्म ट्रेडिशन को इन्होंने फॉलो किया था। भक्ति मूवमेंट में वैष्णविज्म ट्रेडिशन के साथ जुड़े हुए थे, इसलिए यहाँ पे इनकी जो प्रतिमा है, इनके चारों तरफ 108 जो दिव्य देशम लगाए जा रहे हैं, मतलब जो मॉडल टेम्पल्स लगाए जा रहे हैं, वो श्री वैष्णव ट्रेडिशन के हैं, जैसे तिरुमाला, श्रीरंगम, कांची, आहोबिलम, बद्रीनाथ, मुक्तिनाथ, अयोध्या, वृंदावन, कुंभकोणम, इस तरीके के। अच्छा, एक और बात है, यहाँ पे रामानुजाचार्य ने जो फिलॉसफी दी थी उस फिलॉसफी का नाम है विशिष्ट द्वैतवाद, क्वालिफाइड नॉन डुअलिज्म। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि विशिष्ट द्वैतवाद का मतलब क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखो। थोड़ी ब्रेन स्टॉर्मिंग आपकी लगेगी, बट आंसर दीजिए। वैसे तो मैं विशिष्ट द्वैतवाद, द्वैतवाद और अद्वैतवाद सब पहले समझा चुका हूँ, but kindly tell me in the comment box below विशिष्ट द्वैतवाद क्या है, और अगर आप चाहते हो मैं डिटेल में समझाने के लिए अलग वीडियो बनाऊँ तो मैं वो भी बना दूँगा। अच्छा, तीन फिलोसफीज बहुत इंपॉर्टेंट थी सेकेंड मिलेनियम में। एक तो द्वैतवाद, जिसको आप थीस्टिक डुअलिज्म, जो कि माधवाचार्य की फिलॉसफी थी, एक अद्वैतवाद नॉन डुअलिज्म जो कि आदि शंकराचार्य की फिलॉसफी थी, और एक विशिष्ट द्वैतवाद जो कि रामानुजाचार्य की फिलॉसफी थी। ये तीन फिलॉसफीज ने बहुत हद तक एंशिएंट इंडिया में एक मेजर रोल प्ले किया है। जीएस पेपर फोर में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। Next news, Gujarat deep sea pipelines remains a non starter. देखिए, एक 2300 करोड़ का गवर्नमेंट का एम्बिशियस प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था गुजरात के अंदर, जिसके चलते गुजरात का जो इंडस्ट्रीज से निकलने वाला पॉल्यूशन था, जो कि गुजरात की नदियों में पहुँच रहा था, जैसे कि साबरमती नदी में, महीसागर नदी में, विश्वामित्र में, भादार में, इस पर्टिकुलर पॉल्यूटेंट को, ठीक है ना, पॉल्यूटेंट ट्रीटमेंट प्लान के ट्रीट करने के बाद सी की गहराइयों में डिस्पोज करने वाला प्लान था ये। तो देखिए 11 कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लान बनाए जाएँगे। यहाँ पे अहमदाबाद से आने वाले गंदगी, खेड़ा, वडोदरा, जेतपुर से आने वाली जो गंदगी है उसको इस कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट में ट्रीट किया जाएगा और उसके बाद उसको पाइपलाइन से समुंदर की बिल्कुल गहराई में भेज दिया जाएगा। यह प्लान था सरकार का। एक्चुअली में अहमदाबाद के अंदर अगर आप देखोगे तो 1500 से ज्यादा इंडस्ट्रियल यूनिट है, टेक्सटाइल की, डाइस की, केमिकल की, फार्मास्यूटिकल की। तो अच्छी खासी गंदगी यहाँ पे डिस्पोज होती है। वो गंदगी नदियों में पहुँच जाती है, नदियाँ हो जाती हैं पॉल्यूटेड। तो नदियों साफ रहे इसलिए ये गंदगी पहले पहुंचेगी कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट में, वहाँ पे इसको ट्रीट किया जाएगा और फिर गंदगी पाइप के माध्यम से डीप सी में डिस्पोज कर दी जाएगी। ये इनिशियल प्लान था।
और इस इनिशियल प्लान के लिए टोटल पैसा एलोकेट किया गया था, आप कह सकते हो 2275 करोड़ रुपए, जिसमें से 1600 करोड़ रुपए 1660 करोड़ सरकार देगी और 615 करोड़ ये इंडस्ट्री वाले देंगे। लेकिन अब तक ये जो प्लान है ये शुरू नहीं हुआ है। इसके टेंडर फ्लोट किए गए थे 2020 में, लेकिन प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ा। अब सरकार सोच रही कि इस प्रोजेक्ट को फिर से एक पुश देते हैं। इस प्रकार के प्रोजेक्ट को बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि पहली बात तो ये एफ्लुएंट को ट्रीट करेगा प्लांट्स के अंदर और फिर सीधे-सीधे समुद्र की गहराई में फेंकेगा, तो इन्वायरमेंट को नुकसान होगा बट कम होगा। अभी के लिए क्या है कि ये गंदगी सीधे नदियों में आ रही है, तो नदियां बिल्कुल सड़ती जा रही हैं, तो कहीं ना कहीं नदियों के इकोसिस्टम को इमीडिएट बेसिस पे बचाना जरूरी है, नहीं तो काम गड़बड़ा जाएगा। वडोदरा की इंडस्ट्रीज भी अपनी गंदगी फेंकती है महिसागर के अंदर, विश्वामित्र के अंदर। टेक्सटाइल हब जेतपुर की इंडस्ट्रीज राजकोट डिस्ट्रिक्ट में भादर, जो कि सौराष्ट्र की मेन रिवर है, वहां पे गंदगियां फेंकती हैं। तो इन सारी नदियों को साफ करने का एक ट्रेडमार्क प्लान है ये। इसमें तीन पाइपलाइंस बनाई जाएंगी। एक pipeline Ahmedabad to Gulf of Cambay 350 million litres per day transfer कर सकती है, 1480 करोड़ बनेगी। एक जेतपुर टू पोरबंदर 80 million litres per day transfer कर सकती है, छह सौ पैंसठ करोड़ में बनेगी। एक Vadodara to Gulf of Cambay छह साठ million litres per day transfer कर सकती है, 130 करोड़ में बनेगी। और इसके लिए राज्य की सरकार के ऊपर गुजरात की हाईकोर्ट से भी प्रेशर आ रहा है। गुजरात की हाईकोर्ट में एक suo motu public interest litigation चल रही है, जिसमें साबरमती रिवर के पॉल्यूशन की बात हो रही है। तो इस पर्टिकुलर केस में स्टेट गवर्नमेंट ने जब अपने सबमिशंस किए तो उन्होंने बोला कि हम भैया अपना डीप सी पाइपलाइन प्रोजेक्ट पे रीवर्क कर रहे हैं और जल्दी ही आपको स्टेटस के बारे में बताएंगे, चीजों को यहाँ पे इंप्लीमेंट किया जाएगा। Let's see कितनी जल्दी चीजों को यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। बहुत सारे लोकल लेवल के ऑब्जेक्शंस भी आ रहे हैं, जैसे कि जेतपुर पोरबंदर लाइन को जब बनाया जा रहा है तो लोकल लेवल के फिशरमैन गड़बड़ा मतलब धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर आप गंदगी सीधे समुंदर में फेंकोगे तो इन गंदगी के चलते मछलियां मर जाएंगी, मैरीन इकोलॉजी पे इंपैक्ट आएगा, हम कोई फिश कैच नहीं कर पाएंगे, हमारी पूरी की पूरी लाइवलीहुड खत्म हो जाएगी। कुछ हद तक इन फिशरमैन की बात भी सही है। Let's see आगे क्या होता है। जीएस पेपर टू और पेपर थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। तो आज की आखिरी news, Peru declares environmental emergency after oil spill. Peruvian government ने 90 दिन की एनवायरमेंटल इमरजेंसी डिक्लेयर की है। डैमेज्ड कोस्टल टेरिटरी में देखिए क्या हुआ, 6000 बैरल्स ऑफ क्रूड ऑयल समुंदर पे यहां पे गिर गया। एक इटालियन फ्लैग्ड मैरे डोरिकम नाम का टैंकर था, नौ हजार, नौ लाख पैंसठ हजार बैरल्स ऑफ क्रूड ऑयल लेके जा रहा था। इसमें जो पर्टिकुलर आप कह सकते हो टैंकर लीक हुआ है वो स्पेनिश एनर्जी फर्म रेस्पॉल का था। आप कह सकते हैं 6000 बैरल्स ऑफ क्रूड ऑयल पूरा का पूरा समुंदर में चला गया और इसीलिए इस पर्टिकुलर इलाके में एनवायरमेंटल इमरजेंसी लगा दी है पेरुवियन सरकार ने। उन्होंने बोला है कि sustainable management of affected area करना पड़ेगा, रेस्टोरेशन और रेमिडिएशन वर्क करना पड़ेगा, इसलिए इलाके को खाली कराना जरूरी है। ऑलरेडी इमरजेंसी क्रूज व्हाइट रंग का बायोसेफ्टी सूट पहुंच के ऑयली सैंड को यहां पे हटा रहे हैं, टॉक्सिक वेस्ट को डिस्पोज कर रहे हैं। इमरजेंसी सच में बड़ी है, धीरे धीरे करके उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश की जा रही है।
Oil spills के क्या क्या डेंजर हो सकते हैं, इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। मॉरिशस में भी एक ऑयल स्पिल हुआ था, तो उसके रिस्पेक्ट में आप ऑयल स्पिल मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मार दीजिए, पर्टिकुलर वीडियो आपको मिल जाएगी। यहाँ पे ऑयल स्पिल क्यों होता है, इसको कैसे सॉर्ट आउट किया जा सकता है, जैपर टेक्नोलॉजी क्या होती है, इन सब चीजों के बारे में मैंने बताया है। आप देखिए, आपको काफी आइडिया लग जाएगा। पेरू की बात की जाए तो साउथ अमेरिका में पेरू नाम की कंट्री नजर आ रही है साउदर्न पैसिफिक ओशन में। ये किन किन कंट्रीज के साथ बाउंड्री लगाती है, तो नॉर्थ में इक्वाडोर के साथ, नॉर्थ ईस्ट में कोलंबिया के साथ, ईस्ट में ब्राजील के साथ, साउथ में एक छोटी सी बाउंड्री इसकी चिली के साथ भी लगती है, और यहाँ पे साउथ ईस्ट में इसकी बाउंड्री बोलीविया के साथ लगती है। और बोलीविया ही और पेरू के बॉर्डर पे एक लेक है साउथ अमेरिका में काफी फेमस थी, जिसका नाम है लेक टिटिकाका लेक। तो ज्योग्राफी के कंटेक्स्ट में भी एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, न्यूज इंपॉर्टेंट है। आपके पास एक असाइनमेंट है, तुरंत अपना एटलस खोलिए, उसमें पेरू का नक्शा निकालिए और पेरू के नक्शे के चारों तरफ की कंट्रीज को मैप करिए, उन कंट्रीज के भी बॉर्डर्स देखिए। इस प्रकार की एक्टिविटीज करते रहेंगे तो आपकी मैप की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। GS paper 3 environmental pollution में न्यूज आपको काम आएगी। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए and please click the join button if possible. Good bye.